हेलो एब्रिवन आज एक नए टॉपिक के साथ हम यह वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं और इस टॉपिक का नाम है डैप्रिशियेशन इस चैप्टर से रिलेटिड जितना भी थेयुरिटिकल पार्थ है आपको इस वीडियो में प्रोवाइड किया जाएगा और हर एक जिसफे iust topics related लेटिड तो स्टार्ट करते हैं अगर नौर्मलिय देखेएं तो डैप्रिशियेशन कि से कहाँ है डैप्रिशियन से हम समझते हैं कि गो वाल्यू हैसे की वह jsut Azadinal कम होती सब्सक्क्राइब जाती है जैसे जैसे हम उसको यूज सब्सक्राइब थीक है अगर 10,000 का asset है तो वो अगले साल उसकी value 9,000 हो जाएगी या फिर उससे अगले साल 8,000 यानि कि उसकी value कम होती जा रही है और जितने भी amount से वो कम हो रही है उसे ही depreciation कहा जाता है हाना लेकिन अगर हम इसके proper definition देखे तो किसे कहा जाता है depreciation Depreciation क्या है? It is the process of allocation of the cost of fixed asset over its useful life, is known as depreciation उस asset की जितने भी cost है जब हम उसको allocate कर देते हैं उतने years के लिए जितने years हमने उसको use किया है तो उसे कहा जाता है depreciation तो value का कम होना और उस product का use होना वो भी constant use हम करते जा रहे हैं और जैसे जैसे समय बीत रहा है उसकी value कम होती जा रही है उसे कहते हैं depreciation अब यह word ध्यान रखना the process of allocation यह question में जरूर देखने को मिलता है तो हमें जो ध्यान में आता है कि value asset की कम हो रही है बस हमें इतना पता रहता है लेकिन जो cost है asset की जब उसको allocate किया जाता है उन सालों के लिए जिसमें उसको use किया है asset को उसे कहते हैं depreciation जैसे इसमें example भी दिखा रखा है asset मानलो 1 lakh का है जैसे जैसे हम उसको 5 years के लिए use कर रहे हैं 10 years के लिए use कर रहे हैं तो उन 10 years बाद उसकी जो value हो जा रही है वो 80,000 हो रही है यह book value की बात कर रहे है market value की बात नहीं कर रहे, market value हो सकता है इस asset की भढ़ जाए या फिर कम भी हो जाए यह हम book value की बात कर रहे हैं जो original cost है product की उसकी बात कर रहे हैं कि वो कम होके कुछ सालों बात कम हो रही है और कम क्यों हो रही है क्योंकि उसके उपर depreciation लग रहा है उसे कहते हैं depreciation इसको और अच्छे से clear करेंगे इसके features के साथ अब features क्या बोल रहे हैं कि यह decline in the value of asset यह हम बहुत बार पढ़ चुके हैं कि जो value of asset है उसकी कम हो रही है जो value उसे depreciation बोलते हैं लेकिन इसमें कोई exceptional case आता है वो है land लैंड पे कभी भी depreciation नहीं लगता लैंड की जो value है वो वही रहेगी और समय के अनुसार उसकी value increase होगी कम नहीं होगी ठीक है इसकी अलावा permanent nature का है permanent nature है यह लगेगा ही लगेगा जब जब हम asset को use करेंगे तब तब उस पे depreciation लगी और उसकी value कम होती जाएगी decrease only book value not the market value यह बात हमने अभी करी थी यहाँ पर से book value जो original cost है product की वो कम होगी market value कम या जादा नहीं हो रही market value तो depend करेगा कि आप demand क्या चल रही है उस asset की क्या fluctuations है उस price में वो market value बिल्कुट different case है यहाँ पर से ध्यान रखना है book value को not used for wasting assets जो wasting assets है उनके लिए यह depreciation वर्ड यूज नहीं किया जाता उसके लिए depletion वर्ड यूज किया जाता है जैसे mines होगे oil wells होगे वहां से जो हम natural product निकालते हैं जो natural gas या फिर जो जो भी natural product है petroleum crude oil वो depletion होती है उसकी value depreciate नहीं होती इस चीज का भी इध्यान रखना value जरूर कम होती है लेकिन हम उसको depreciation वर्ड से नहीं लेते depletion वर्ड यूज किया जाता है wasting assets के लिए वैसे ही जैसे intangible assets के लिए हम amortization वर्ड यूज करते हैं हाना depreciation वर्ड यूज नहीं करते हैं इसके इलावा इसका last feature आता है non cash expense बल्कुल यह non cash expense है यहां पर cash का लेना देना नहीं है यहां से हमारे पैसे नहीं जा रहे हैं यह तो समय के अनुसार उसकी value कम होती जा रही है हम उसके लिए payment नहीं कर रहे depreciation की अलग से पैसे नहीं निकल के दे रहे वो तो उसकी value ही कम होती जा रही है इसलिए इसको non cash expense कहा जाता है नेक्स है अभी depreciation होती क्यों है क्या reason है depreciation होने का तो पहला है by constant use जैसे जैसे हम product का use कर रहे हैं जिस पे situation में use कर रहे हैं चाहे वो बड़ी machinery हो या एक छोटी machine हो उसको जैसे जैसे यूज करेंगे उसकी value कम होती जाएगी wear and tear spare parts उसके घिस जाएगे जो हम spare parts use कर रहे हैं जैसे जैसे वो working condition में आएगी उसके जो spare parts हैं वो wear tear के कारण घिस जाएगे फिर हम उसको change करना पड़ेगा तो इस तरीके से उसकी value कम होती जाएगी by expiry of time जैसे जैसे समय निकलता है न अगर हम product को use नहीं भी कर रहे तब भी उसकी value depreciate होगी क्योंकि कई natural forces है rain हो गया कोई flood आ गया wind चली storms वगयरा तो इन सब कीज़ों से क्या होगा naturally वो product या वो machinery कम होती जाएगी उसकी value इवन अगर वो ऐसे आइडल भी पड़ी हम उसको use नहीं कर रहे फिर भी वो complete होगी फिर भी वो depreciate होगी by expiry of the legal rights अब यहां पर law की बात आती है जहां पर legal rights आ जाते हैं वहां पर value कैसे decrease होती है उसको में एक example के तू समझते हैं for example कि हमने product lease पर लिया है 20 years की lease पर लिया है 5 lakh का product अगर हम हर साल देखें तो हर साल उसकी value 25,000 आ रही है यानि कि हर साल 25,000 वो कम होती जाएगी उसकी value हमने 25,000 का एक साल यूज कर लिया अगले 25,000 का एक बार फिर यूज कर लिया ऐसे हमारे दो साल में 50,000 की value उसकी खतम हो गई इस तरीके से करते करते 20th year तक उसकी value क्या हो जाएगी 0 आ जाएगी क्योंकि उसके बाद हमें वो return करना पड़ेगा उसके honor को ठीक है इस तरीके से भी legal rights में भी उसकी value depreciate होती है by obsolescence यह तो पता ही है जैसी जैसी नई techniques आएंगी नई inventions होगी वैसे वैसे वो उसकी value कम होती जाएगी product की machinery की by depletion यह हम पार्थ कर चुके हैं जितने भी wasting assets होती है उसकी value कम होती है लेकिन उसके लिए जो word हम use करते है वो है depletion by accident कोई भी कारण हो सकता है fire earthquake flood इन सबके कारण भी उस machinery की जो भी asset है हमारे पास उसकी value कम होगी तो यह कुछ reasons हैं जिससे depreciation देखने को मिलती है asset में अब क्या factors हैं किनकी चीजों पर effect पड़ता है उस asset की जिससे उसकी value कम हो रही है सबसे पहले आता है total cost of production जो भी depreciation लगता है वो original cost पे लगता है product के अब उस original cost में क्या आता है सिर्फ उसकी value नहीं आती जो product की cost है सिर्फ उतना ही नहीं आता बलकि उससे related जितने भी हमने expenses करें है उसको install करने तक वो सब उसमें include होते हैं cost तो आएगा ही साथ में freight उसको लेके आने के जितना भी freight लगेगा वो transit insurance जो कराई जाएगी वो भी उसमें included होगा installation cost जो लगेगी वो भी include होगा तो यह total cost हम इन सब को मिला के consider करेंगे सिर्फ इसको नहीं चिक्यां next आता है estimated useful life of asset हमें दूसरी चीज़ जो consider करनी है वो क्या है कि उसकी useful life क्या है asset की हम कितने सालों तक उस asset को use करने वाले हैं इस चीज़ को भी consider करेंगे जितना भी business operations में उसको use किया जाएगा जितने भी सालों तक उसको बोलते हैं estimated useful life of asset example जैसे machinery है हमने कोई भी machine install करी वो 25 साल तक काम कर सकती है 25 साल तक हमें services वो दे सकती है लेकिन 15 साल के बाद ही वो obsolete हो गई उसके बदले में एक नई machine आई जो उसे जादा output हमको दे सकती थी business को तो हम क्या करेंगे हम वो जो जादा output दे सकती है machine उसको install करेंगे तो इस हिसाथ ते जो पुरानी machine है उसकी useful life से 15 years तक ही रहेगी क्योंकि उसके बाद हम नई वाली machine को लेने वाले हैं ठीक है हलांकि वो 25 सालों तक काम हमें करके दे सकती थी services प्रवाइड कर सकती थी लेकिन 15 सालों के बाद ही वो अपसलीट हो गई है उसकी जगह हम नई machine को install करने वाले हैं तो हम उसकी useful life से 15 सालों तक ही consider करेंगे जो थर्ट चीज हम consider करते हैं वो है scrap value अब scrap value किसे कहा जाता है वो scrap value जो उस asset के last में बचेगी जिसको residual value भी कहा जाता है और break up value भी कहा जाता है वो asset जिसको हम बार बार यूज करने के बाद उस पर जितनी depreciation लगती रही उसके बाद जो बची है जो बचा है वो asset की value उससे बोलते हैं scrap value आप इसको एक example लेके चल सकते हो जैसे आपके पास आपने कोई भी product यूज करा है कुछ भी आपके पास है कोई फैन है माल लो कि कह table fan है उसको आपने बहुत यूज कर आप वो अच्छी condition में नहीं है अब अच्छे से काम ही नहीं कर रहा तो अब जो आप उसको बेचने के बाद किसी कहीं पर भी आप बेचोगे उसको उसके बाद जो आपको value मिलेगी वो होगी scrap value क्योंकि आप वो इस condition में तो नहीं है कि आपको वो services दे सके लेकिन फिर भी आपको उसको इसकी value मिल रही है ना आपको कुछ पैसे तो मिल रही है ना तो वही जो पैसे आपको मिल रही है वो उसकी residual value है जिसको scrap value और breakup value भी कहते हैं इसको भी हम एक्जांपल से समझते हैं जैसे machine की cost आ रही है machine की cost 60,000 है और scrap value 5000 है जो में पता चल गया कि यह product last में सिर्फ 5000 का ही विकने वाला है ठीक है और उसकी useful life 10 years है दस साल बाद इस machine की cost 5000 होगी ठीक है तो अब अगर हमें depreciation calculate करना है तो इसका एक particular formula होता है वो है cost of asset minus scrap value divided by useful life asset की cost कितनी है 60,000 scrap value कितनी है 5000 और useful life इसकी 10 years है तो इस हिसाब से 55,000 हमारा depreciation आया यानि कि 10 सालों तक 60,000 में से 55,000 माइनस होता जाएगा हर साल माइनस होता जाएगा और last में जो product की value बचने वाली है वो यही बचेगी scrap value 5000 ठीक है तो अब आती है इसमें important depreciation में जो important point है वो है इसके methods methods क्या है depreciation को provide करने के लिए यहाँ पर number काफी सारे methods है लेकिन हमें जो हमारे syllabus में है वो two ही method है एक है SLM जिसको बोलते हैं straight line method और है return down value method टू methods है इसके हम इसका point to point देखते हैं कि किसे कहा जाता है SLM और किसे कहा जाता है WDM तो start करते हैं straight line method से straight line method को original cost method भी कहा जाता है अब क्या है इसमें depreciation is charged at the fixed percentage on the original cost of the asset इसमें जो depreciation लगती है वो एक fixed percentage पे लगती है यानि कि इसमें पहले ही बता दिया जाता है कि हर साल 10% की depreciation लगने वाली है इस पे हर साल same depreciation लगेगी अगर 1 lakh का आपका product है तो उस पे 10% depreciation यानि कि 10,000 every year 10,000-10,000 depreciation लगेगी यह fixed होता है ठीक है इसमें changes नहीं होंगे इसलिए कहा जाता है कि जो depreciation है वो equal रहेगी from year to year इसलिए इसके two और नेम आ जाते हैं equal installment method और दूसरा आता है fixed installment method तो इस हिसाब से इस method के four names हुए straight line method, original cost method, equal installment method और fixed installment method किसी भी नाम से आपको ये question पूछा जा सकता है कि बताओ equal installment method में किस टाइप की percentage लगती है depreciation पे तो आप बताओगे कि equal installment पे fixed percentage लगती है simple पस आपको नाम याद होने चाहिए अब इसका जो formula है आपको formula वही याद रखना है जो अभी थोड़ी पहले आमने करा था कि depreciation क्या है original cost में से scrap value minus करेंगे और divide होगी estimated life of the asset ठीक है अब इसमें जो चीज धियान में रखनी है वो क्या है कि जो cost है product की जैसे जैसे उस पर depreciation लगेगी तो वो reduce होके 0 भी आ सकती है और scrap value भी आ सकती है समझाया मतलब जैसे भी question में given होगा अगर question में scrap value given नहीं है तो इसकी value reduced होगी to 0 if it is given in the question scrap value तो उसकी original cost reduce होके उतनी value आईगी जितनी scrap value है बचेगी इसको भी हमें example कीदो समझेंगे पर उससे पहले आपको एक और जो formula learn करना है वो है कि कई बड़ी depreciation नहीं given होती उसका rate हमें निकालना है तो किस तरीके से निकालेगा जिस तरीके से आपने depreciation को calculate कर लिया अब आपके पास depreciation का amount आ गया उसको divide करेंगे total cost of asset से multiply by 100 तो आजएगा rate of depreciation ठीक है अब देखो जो मैं आपको बता रही थी कि जो original cost है उसकी value 0 पर भी reduced हो सकती है और scrap value उपर भी हो सकती है कैसे अब हम मानते है cost है asset की one lakh scrap value given है which is five thousand और estimated useful life दे रखी है five years अब हम depreciation जब calculate कर रहे हैं हमें पता है original cost में से scrap value को minus करेंगे और divide करेंगे estimated useful life से तो हमार पास depreciation आ रही है 19,000 अब 19,000 कितने साल लगेगी पांच साल लगेगी every year 19,000 depreciation हमको देनी होगी asset में से कम होगी अब देखो कैसे होगा इसको asset one leg का था first year 19,000 depreciation लगी value बची 81,000 next year फिर से 19,000 लगी value बची 62,000 third year 19,000 value is this again 19,000 fourth year पे value बची 24,000 again fifth year 19,000 और value बची 5,000 और 5,000 है scrap value वही scrap value जो question में given थी यानि कि यहां पर जो original cost है asset का वो reduced हुआ to the scrap value जितनी भी scrap value थी और आपने यह भी notice करा कि हर साल सिफ 19,000 19,000 ही depreciation लग रही है तो इससे यह चीज भी proof हो जाती है कि यहां पर fixed percent लग रहा है which is same year to year जो depreciation same रहेगी हर साल ठीक है तो इस तरीके से हमारा जो straight line method है वो complete होता है और next जो method आता है वो है return down value method second method अब यहां पर क्या होगा अब ध्यान इसमें क्या देना है यहां पर प्रब्बीशेशन लग ही रही है यहां पर भी value asset की कम होगी year to year वैसे ही जैसे straight line में था लेकिन यहां पर डूसरी बात जो ध्यार में रखनी है यहां पर depreciation की value भी कम होगी ठीक है जैसे वहां पर हर सल 19000 यानिकी सेम था लेकिन यहां पर जैसे जैसे एसे एक्सिट की वाल्यू तो कम होगी साथ में डैप्रीशेशन की वैल्यू भी कम होती चली जाएगी कैसे चलो एक्जाम्पल के तु समझते हैं जैसे मशीन की कोस्ट 10,000 थी और यहां हम डाप्रिशेशन 10% ले रहे हैं अब एवरी यहर 10,000 पे डाप्रिशेशन 10,000 पे 10% लगी 1,000 वैल्यू बचे 9,000 अब जो डाप्रिशेशन लगेगी वो इस पे लगेगी इस वैल्यू पे ओरिजिनल क पास्ट पे नहीं जो बचेगी जो बुक वैल्यू बचती चली जाएगी उस पर डाप्रिशेशन लगती जाएगी यही डिफ्रेंस है रिटर्ण डाउन वैल्यू मेथड और स्ट्रेट लाइन मेथड में अब 9,000 पे 10% लगा 900 बचा वैल्यू 8100 एटी वान पे 100 पे फिर से 10% डाप्रिशेशन लगा बची वैल्यू 7,290 अगें डाप्रिशेशन 10% 729 वैल्यू बची 10 देखो अब यहां पर वैल्यू अफ एसेट की जो वैल्यू है एसेट की वो तो कम हो रही है 10,000 से 9,000 से 8100 अगें कम-कम होते चली जा रही है तो यह वैल्यू बची वहीं पर ही यहां पर जो कॉस्ट पर यहां पर जो कॉस्ट पर डाप्रिशेशन लगती है वह हर साल चेंज होगा जितना भी डाप्रिशेशन लगने के बाद जो जो मांट बचेगा एसेट का उसके ऊपर फिर डाप्रिशेशन लगेगी फिर जो मांट बचेगा फिर डाप्रिशेशन लगेगी दूसर डिफ्रेंस देखा कि यहां पर एसेट की वैल्यू तो कम हो रही है लेकिन साथ में डाप्रिशेशन की वैल्यू भी कम हो रही है ठीक लग रही है तो हर साल हर साल जो डाप्टिशेशन लगेगी वह बुक वैल्यू पर लगेगी वही जो बैलेंस बसता चला जाएगा एसेट का रादर देन ओन दे oral अरिजिनल कॉस्ट अब जो बुक वैल्यू है उसको रिटर्ण डाउन वैल्यू भी कहा जाता है एसेट की ठीक है यह वी एक एक्स्ट्रअ पॉइंट है बुक वैल्यू इस आल्सो कॉल रिटर्ण डाउन वैल्यू ऑप दे एसेट और इस मैथड को दिमनिशिंग बैलेंस मेथड भी कहते हैं इसके थी नाम है रिटन डाउन वैल्यू मेथड रिदूसिंग इंस्टॉल्मेंट मैथड और डिमनिशिंग बैलेंस मेथड अब हमें जो इसमें और ध्यान रखना है कुछ इंपोर्डेंट पॉइंट्स हैं इससे डारक्ली पूछा जाता है कैसे इकवल चार्ज अगेंस्ट इंकम इसको रिटन डाउन वैल्यू मैथड को कहा जाता है कि एकवल चार्ज है अगेंस्ट इंकम कैसे यहां पर दो चीजों को ध्यान रखना है एक डाप्रिशेशन और डूसर रिपियर अगर यह कहा जाए कि अगर उस प क्योंकि हमने देखा कि रिटर डाउन वैल्यू मैथड में डैप्रीशेशन क्या होता जा रहा है कम होता जा रहा है ऐसे ही अगर उस पर हम रिपेरिंग का काम करेंगे तो रिपेरिंग की वैल्यू तो भड़ती जाएगी क्योंकि किसी दिन एक स्क्रिव कराब हुआ अगले सा जारहमें इसके 3 parts चेंज करने पड़े तो रिपेर की वैल्यू बढ़ती जा रही है और यहां पर डैप्रीशेशन की वैल्यू कम होती जा रही है इससे क्या रहेगा बैलेंस रहेगा लेकिन अगर हम औरीजनल कॉस्ट में देखें और रिजनल कोस्ट में क्या है उसमें तो depreciation और 2,000 का repair अगले साल फिल 19,000 की depreciation और उसके next year 3,000 का repair तो ऐसे तो repair तो भढ़ता जा रहे है और depreciation बैसी की बैसी है तो इससे हमारा amount का होएगा भढ़ जाएगा इसलिए the amount of depreciation goes on decreasing while the expenses on the repair goes on increasing इसलिए यह balance बना के रखती है repairs और depreciation I hope आपको यह point समझ आगया होगा क्योंकि बहुत important point है जब भी आपको पूछा जाये ना कि repair, repairing वाले charge और depreciation में कौन साम method better होगा तो आप हमेशा टिक करना return down value method second आता है कि balance of asset is never return off to zero जैसे हमने original उसमें करा था straight line method में करा था कि यहां पर depreciation की value मतलब original cost है जो product की वो reduced होगा या तो zero पे या तो scrap value पे यहां पर कभी भी वो zero नहीं जाएगा कभी भी नहीं जाएगा उसके value कम होती जाएगी लेकिन कभी भी zero नहीं आएगा depreciation is debited to profit and loss account so long as to asset remain in use जब तक हम उस asset को use कर रहे हैं तब तक वो depreciation एक expense की तरह profit and loss में दिखाया जाएगा लेकिन वो कभी भी zero नहीं होगी उसकी value कभी नहीं होगी next जो third point आता है यह है approved method income tax authority income tax authority ने कौनसा method को approve किया है better जो method है किसको माना है इसको written down value method को इसको approval मिली है क्योंकि यह एक सही cost दिखा रही है asset की ठीक है अब फटा फट से इसको summarize कर लेते हैं इसके difference के through straight line method और return down value method amount of depreciation क्या थी equality हमें पता है लेकिन यहां पर यह हो रही है goes on decreasing हर साल उसकी depreciation की value कम होती जाएगी basis of calculation क्या है यह depreciation original cost पे charge की जाती है जबकि यह reducing balance पे यानि कि उस particular year के book value पे reduce करने के बाद जो भी book value बचेगी उसके उपर calculate होगी depreciation zero level की बात करें तो बिल्कुल सही है it is reduced to zero यह reduce किया जा सकता है zero पे value आ सकती है या फिस scrap value पर भी जबकि यह never to be reduced to zero यह कभी भी zero पे नहीं जाएगा combined effect of the depreciation and repairs on profit and loss account अगर यह पूछा जाए कि क्या effect होगा depreciation और repair का profit and loss account में तो पहले सालों में तो यह lighter रहेगा क्योंकि पहले सालों में repair तो कम होगी ही repair का amount तो कम होगा और depreciation भी constant रहेगा लेकिन बाद में क्या हो जाएगा depreciation तो उतनक उतनक constant है और repair हमारी भढ़ जाएगी इसलिए यह heavier हो जाएगा जो burden होगा जबकि यहाँ पर क्या होगा almost equal over different year almost equal होगा क्योंकि अगर depreciation की value कम होती जा रही है और repair की value भढ़ती जा रही है तो वो almost क्या रहेगा balance ही रहेगा यहाँ पर mainly rate of depreciation low रखी जाती है as compared to the return down value method और भही पर return down value method की जो depreciation है वो higher रखी जाती है as compared to the straight line method अब suitability देखें तो यह किस के लिए suitable है उन asset के लिए suitable है जो जहाँ पर obsolence की possibility और repair charges कम लगते हो वहाँ पर यह suitable है जैसे patents हो गया, buildings हो गई इन पर ठीक है वही पर ही यह suitable है उन assets के ओपर जहाँ पर repair charges भी जादा हो और जहाँ पर obsolence होने का भी chances क्या हो जादा हो जल्दी से वो product obsolete होते हैं वहाँ पर return down value method suitable होता है plant and machinery, vehicles इवन जो building है न वो यहाँ पर भी आ सकता है क्योंकि building में क्या होगा उसमें हमें changes करने पड़ेंगे repairing का काम भी चलेगा उसमें लेकिन बहुत जादा जल्दी नहीं चलेगा इसलिए हम building को यहाँ पर भी consider कर सकते हैं यहाँ पर भी अब जो इसका बसता है पार्ट वो इक numerical पार्ट है लेकिन जो important है जो पेपर में आता है वो इसका theoretical पार्ट है हर एक point को इस video में consider किया गया है thank you